आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। इससे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। अब की बार 400 पार संसद में नए हैट्रिक वाली हुडी पहनकर पहुंचे अनुराग ठाकुर। कांग्रेस को जयंत चौधरी ने दे दिया तगड़ा जवाब, बोले लेफ्ट राइट और सेंटर में बटे रहेंगे तो। ओटीटी कंटेंट में अश्लीलता को लेकर केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने दी चेतावनी, मेकर्स को दिए हिदायत। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। अब की बार 400 पार संसद में नमो हैट्रिक वाली हुडी पहनकर पहुंचे अनुराग ठाकुर। जी हाँ, लोकसभा चुनाव जैसे जैसे करीब आ रहा है, बीजेपी अपनी जीत को लेकर आश्वस्त के केंद्रीय मंत्री और बीजेपी सांसद अनुराग ठाकुर ने एक बार फिर से मोदी सरकार की वापसी का दावा किया है। अनुराग ठाकुर ने संसद भवन में कहा कि तीसरी बार भी मोदी सरकार की सत्ता में वापसी करने जा रही है। इसके साथ ही उन्होंने तीसरी बार मोदी सरकार अब की बार 400 पार का नारा भी दिया है। बता दें कि इस दौरान अनुराग ठाकुर ने भगवा रंग की हुडी पहनी हुई थी, जिस पर नमो हैट्रिक लिखा हुआ था। जी हाँ, तीसरी बार भी मोदी सरकार। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि देश की जनता एक बार फिर से पीएम मोदी को वापस लाने का मन बना चुकी है। देश में नमो हैट्रिक लगते जा रही है। बीजेपी सांसद ने कहा कि नरेंद्र मोदी तीसरी बार भी देश के बनने जा रहे हैं पीएम और भारत के अर्थव्यवस्था दुनिया के तीसरे सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने जा रही है। इसके साथ ही उन्होंने बीजेपी सरकार के कामकाज का भी जिक्र किया है। बीजेपी नेता ने गिनवाया मोदी सरकार का कामकाज। जी हाँ, अनुराग ठाकुर ने कहा कि बीजेपी सरकार में 4 करोड़ लोगों को पक्के घर दिए गए और 12 करोड़ पक्के शौचालय जरूरतमंदों तक पहुंचे। बीजेपी नेता ने कहा कि मोदी सरकार में 13 करोड़ घरों में पानी पहुंचा और 80 करोड़ लोगों को पानी और मुफ्त राशन का सुविधा भी दी गई। राम मंदिर की तारीख पूछने वालों को अनुराग ठाकुर का जवाब। जी हाँ, संसद में आज राम मंदिर प्रस्ताव पर केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि राम मंदिर हमारे लिए आस्था का केंद्र था, है और रहेगा। लेकिन जो लोग सवाल उठाते थे कि बीजेपी कहती है कि भगवान राम आएंगे लेकिन हमें तारीख नहीं बता रहे हैं, अनुराग ठाकुर ने कहा कि हमने तारीख की घोषणा की और राम मंदिर का निर्माण भी किया है। बढ़ते अगली खबर की ओर।
कांग्रेस को जयंत चौधरी ने दे दिया तगड़ा जवाब, बोले लेफ्ट राइट और सेंटर में बटे रहेंगे तो। जी हाँ, चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न का राज्यसभा में चर्चा के दौरान हंगे पर हंगामे पर राष्ट्रीय लोक दलों के नेता जयंत चौधरी ने नाराजगी जताई है। इस दौरान उन्होंने कांग्रेस पार्टी पर भी अपना गुस्सा निकाला है। राज्यसभा में बोलते हुए जयंत चौधरी ने कहा कि सदन की कार्रवाई के दौरान ऐसे दुर्व्यवहार को लेकर दुखी हूँ। लोक दल के नेता जयंत चौधरी ने राज्यसभा में कहा कि बड़ा हैरान हूं कि चौधरी चरण सिंह को मिले सम्मान को किसी गठजोड़ के बनने तोड़ने और चुनाव लड़ने जीतने तक सीमित रखना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि लेफ्ट राइट और सेंटर में ही बटे रहेंगे तो देश के जो असली धरती पुत्र थे उनका आदर और सम्मान हम कैसे रख पाएंगे। जयंत ने की मोदी सरकार की तारीफ। जी हाँ, उन्होंने कहा मैं जानता हूं कि देश में जितने बड़े नेता आए हैं उन्होंने एक दूसरे से बहुत कुछ सीख लिया है। जयंत ने कहा कि जो आज सरकार है उनकी कार्यशैली में चौथी चौधरी चरण सिंह की विचारों की झलक है। एक जमीनी सरकार की चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न दे सकती है। लोगों ने कल दिवाली मनाई। जयंत चौधरी, जी हाँ, जयंत चौधरी ने कहा चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न से सम्मानित करने का फैसला बहुत बड़ा फैसला है। कल इस घोषणा के बाद लोगों ने दिवाली मनाई। कल किसानों ने सौंपी में मिठाइयाँ बांटी। इससे यही पता चलता है कि ये फैसला सिर्फ उनके परिवार तक ही सीमित नहीं था, बल्कि किसानों को मजबूत करने वाला फैसला है। बढ़ते अगली खबर की ओर। ओटीटी कंटेंट में अश्लीलता को लेकर केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने दी चेतावनी, मेकर्स को दी ये बड़ी हिदायत। जी हाँ, केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने हाल ही में एक कार्यक्रम के दौरान मनोरंजन जगत के बारे में बात करते हुए निर्माताओं को चेतावनी दी है। इन दिनों ओटीटी प्लेटफॉर्म पर फिल्में और वेब सीरीज देखने का चलन बहुत ज्यादा हो गया है। दर्शक अब घर पर अकेले फिल्म और सीरीज देखना पसंद करते हैं। ओटीटी पर देखने के लिए कई तरह के कंटेंट उपलब्ध है, जहां कुछ लोगों को ये पसंद आता है तो कुछ कंटेंट को लेकर हंगामा भी होता है। इसी बीच अब अनुराग ठाकुर ने ओटीटी प्लेटफॉर्म पर दिखाए जा रहे कंटेंट को लेकर बात कही है। जी हाँ, अनुराग ठाकुर ने चेतावनी दी कि ओटीटी सामग्री की आलोचना करने के बजाय उन्हें सही रास्ते पर लाने का प्रयास करना चाहिए और भारतीय कहानियों, संस्कृति और परंपराओं को विश्व दर्शकों तक ले जाने की बात करनी चाहिए। सेल्फ रेगुलेशन के नए नाम पर ओटीटी पर अश्लीलता कंटेंट दिखाने वालों पर अनुराग ठाकुर ने अपना सख्त बयान दिया है। संसद सत्र के बाद ओटीटी प्लेटफॉर्म के साथ बैठक में उन्होंने कहा कि सरकार का मकसद इंडस्ट्री को बढ़ाना है, लेकिन सेल्फ रेगुलेशन के नाम पर अश्लीलता बर्दाश्त नहीं की जाएगी।
अश्लील कंटेंट पर अनुराग ठाकुर ने कही ये बात। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि ओटीटी मनोरंजन का नया ठिकाना बन गया है और हर दिन इसका बढ़ता ग्राहक आधार इसका सबूत है। सेल्फ रेगुलेशन के नाम पर अश्लीलता बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सरकार की नजर चारों ओर है। कला निर्माताओं को कला के प्रति अपनी जिम्मेदारी का एहसास होना चाहिए। आज़ादी की आड़ में अश्लीलता बर्दाश्त नहीं की जा सकती। धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने से अक्सर कई समस्याएं पैदा हो जाती है, जिसके बाद कई तरह की अराजकता होने लगती है। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराओगे आपका रूबरू। तब तक के देखते रहिए एमएनएस न्यूज़ नेटवर्क। मेरे साथ यानी अर्शी अंसारी के साथ। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।